अब हम डिफॉर्ट कंस्रेटर के प्रैक्टिकल वे करके देख लेते हैं अदभी कैसे वर्क करता है मैं इसको देव में चला रही हूं तो आपको पते ही हुगा इसमें हैडर फैल्ट से अलगी यूज होते है मैंने हाँ पर क्लास बनाया है मैंने अड़ कमना रहती हूँ मेरी यह दो दाटा मेंबर है M & N अब मैं उसके बाद पब्लिक सेक्षिन क्रेट कर रही हूं जिसमें मैं कंस्रेक्टर को डिफाइन करूंगी जीसे का मैं आपको देफिनेशन में परले बता दिया गार को अपर बदा दिया चाह अब कि पदिवल्ट बनाना था तो मैंने नग नगूमेंट मैं हे इसके ब्रैक्ट में बन चुछ नहीं डालाते है इसमें हमेंग इतार यहां इसने इतार कोई स्लाइट को इसको हम्हान की वैल्यू में डाल देती हुम खाए जिसको हम में में इक फांक्ष्ण बना जेती हूं जिसको हम में में कॉल कर लेंगे क्लास बंद करने के लिए हम ये यूज करते हैं उसके बाद मैंने मैंन बनाना है इसे एड़ ग्लास नेम अबजक्ट कैसे बनाते है ग्लास नेम लिखते हैं फिर अबजक्ट नेम लिखते हैं मेरा अबजक्ट के नाम भीजी रख लेती हूँ विद रूर्गुमेंट है तो मैं सिंपल ऐसे छोड़ सकती हूँ और उस object से मुझे show function को call करना है, तो dot operator लगाना होता है, इस तरह से देख सकते हैं, मैं को show का आ गया, तो मैं show पे खिलिक कर देती हूँ, और इसके बद मैंने, इसको close करती है, अब इसको compile करके देख लिएते हैं, कोई error तो नहीं है, इस तरह से में देख सकते हैं, इसमें कोई error नहीं है, मेरा पूरा यह run कर चुका है, दोनों गई value आगे, 70 और 69, इस तरह से में देख सकते हैं, मेरा पूरा पूरा कर गया है, जिसमें दोनों गई value आगे, value जाल 70 और 69, और M और N की, तो इस तरह से में default constructor बना सकते हैं, अब इस तरह से में default constructor बना सकते हैं,